नमस्कार, जय गजानन। आप सभी को आने वाला नववर्ष, अंग्रेजी नववर्ष जो है वो शुभ हो, मंगलमय हो, इसी शुभकामनाओं के साथ हम लोग इस कार्यक्रम की, इस एपिसोड की शुरुआत कर रहे हैं। इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 2018 में किन किन राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है, किसको अपनी राशि अनुसार क्या काम करना चाहिए, किस तरीके से आपको पैसा मिलेगा और पूरे साल को शुभ बनाने के लिए कुछ अचूक उपाय आपको मैं बताने जा रहा हूं। यूं तो हम लोगों ने राशिफल पहले भी आपको बता रखा है 2018 का और दो तीन तरीके से बता रखा है। ये एपिसोड कुछ मायनों में अलग है, इसमें उपाय भी कुछ नए हैं, वैदिक हैं। पहले के एपिसोड में हम लोगों ने लाल किताब के उपाय बताए और इसमें आपकी राशि के अनुसार मैं आपको बताऊंगा कि किन किन कामों को करने से आपको लाभ मिलेगा और किन किन राशियों को, राशि वाले जातक लोगों को विशेष धन लाभ की स्थिति बनती है। नए साल का बेसब्री से अब इंतजार हो रहा है, ऐसे में हर कोई जानना चाहता है कि नया साल उनके लिए क्या लेकर के आ रहा है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि नए साल में, आने वाले नए साल में ऐसी कौन-कौन सी राशियां हैं जिनकी किस्मत खुलने वाली है। नए साल में ग्रहों की चाल भी बदलेगी और बदले हुए ग्रह कुछ राशियों को मालामाल भी बनाने वाले हैं। तो आज मैं आपको उन राशियों के बारे में बताने जा रहा हूं जिनके ऊपर 2018 में खूब पैसा बरसने वाला है। राशि, लग्न, हस्तरेखा, न्यूमरोलॉजी, लाल किताब के अनुसार कई प्रकार के सुझाव होते हैं जो साल की, नए साल की शुभता के लिए बताए जाते हैं, जैसे हम लोग भी आप लोगों को बताते रहते हैं। लेकिन कुछ ऐसे वैदिक उपाय हैं जिन्हें अपनी राशि के अनुसार कोई भी व्यक्ति करके उसका लाभ उठा सकता है। तो आइए जानते हैं वो राशियां जिनको 2018 में खूब धन लाभ होगा और अपने राशि अनुसार वर्ष की शुभता के लिए आपको कौन सा उपाय करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए यूं तो कार्य व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है, ऐसे योग आपके लिए बन रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आर्थिक नुकसान, आर्थिक क्षति की स्थिति भी आपके लिए बनती है। खासतौर पर किसी भी तरीके का बड़ा निवेश आपको जल्दीबाजी में नहीं करना चाहिए। बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट आप करें, किसी बिजनेस में करें, कहीं कोई आपको समझा दे, बरगला दे, भ्रमित कर दे और आपसे कहीं पैसा चीटिंग हो जाए, ऐसे योग आपके लिए बनते हैं। तो कहीं भी इन्वेस्टमेंट करें बहुत सोच समझ करके और लोगों से सलाह मशवरा करके, परिवार के अनुभवी लोगों से, बड़े बुजुर्गों से सुझाव लेकर के ही करना चाहिए। आइए अब जानते हैं कि कौन-कौन से उपाय आपको लाभ देंगे। आपके लिए शुभ ग्रह हैं बुध, शुक्र और शनि। आपके लिए शुभ रंग जो है वो काला, हरा और नीला है। शुभ वार जो है बुधवार, शुक्रवार और शनिवार है। शुभ अंक एक, पांच और छह है। शुभ रत्न पन्ना, नीलम और हीरा आपके लिए बनता है। शुभ रुद्राक्ष है चार मुखी, छह मुखी और नौ मुखी रुद्राक्ष। शुभ देवता भगवान गणेश, हनुमान जी और भगवान विष्णु आपके लिए हैं। आपके लिए शुभ व्रत जो है वो बुधवार और चतुर्थी का व्रत होता है।
पूजा पाठ में उपाय में आपको तुलसी और केले के वृक्ष की पूजा और सेवा करनी चाहिए। तो तुलसी देवी में संध्या काल को आप दीपक जलाएं, सुबह जो है जल दिया करें, केले के वृक्ष की सेवा करिए किसी मंदिर में या अपने घर में कहीं बाहर की जगह, घर के अंदर नहीं, घर के बाहर या गमले में कहीं छत पर तुल, गम, केले का पौधा लगा दीजिए, जोड़ा लगा दीजिए और उनको जल सुबह शाम देते रहें। शाम को दोनों जगह पे तुलसी और केले दोनों के पेड़ के पास देसी घी का दीपक जलाने का नियम हमारे शास्त्रों में बताया गया है। साथ ही महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना, शिव महिम्न स्त्रोत का पाठ करना या देवी कवच या देवी दुर्गा जी की के लिए उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपको फायदा देगा। समय समय पर कुत्ते को और अशक्त लोगों को, जो असहाय लोग हैं, उनको सपोर्ट करना, कुत्ते को भोजन कराना, गाय को भोजन कराना और गरीबों को, असहायों की मदद करना, उनको भोजन कराना, ये आपको बहुत अच्छा लाभ दे सकता है। व्यापार में वृद्धि और लाभ प्राप्ति की कामना हो, अगर आप धन लाभ चाहते हैं, रुपए पैसे का फायदा चाहते हैं, तो ओम ह्रीं नमः इस मंत्र को 108 बार आपको नियमित रूप से करते रहना चाहिए। गाय को बुधवार के दिन अपने हाथ से अगर हरा चारा आप खिलाते हैं या अगर आपके घर के आसपास रोज गाय आती है, एक रोटी आप खिलाते हैं, तो इससे बहुत अच्छा फायदा मिलता है। इससे घर में मां लक्ष्मी का वास होता है। गाय देसी हो तथा रोटी पर घी लगा हो और गुड़ के साथ आप खिलाएं तो निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ इस उपाय को करने से प्राप्त होता है। इससे आपका कल्याण अवश्य हो जाएगा और 2018 आपके लिए सफल जरूर होगा।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री वैभवनाथ शर्मा जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तु शास्त्री आचार्य पंडित श्री वैभवनाथ शर्मा जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot Vaibhav at the rate Gmail dot com पर।